तो सद्कुरू, आप हमें जो बता रही हैं, उनमें से एक या दो ऐसी चीज़े बताईए, जो हम कल कर सकते हैं, जिन से हमारी जागरुकता, धारणा और विचार शीलता बढ़ेगी. ओ, तो आप कुछ घर ले जाना जाती हैं? जी, एक तरह से, पर कुछ ऐसा जो हमेशा बना रहें, ना कि ऐसा जो छूट जाए, क्योंकि हमने आपसे बहुत सी चीज़े सुनी हैं, हमने बहुत कुछ सुना है और मैं सोच रही हूँ कि कल में नया क्या करूंगी? देखिए, 26 अक्षर वाले ABC को सीखने के लिए, कम से कम अगर आपने भारती ये भाषाएं सीखी होती हैं, तो 54 अक्षर होते हैं, सिर्फ 26 अक्षरों को ठीक से लिखने में आपको कितना समय लगा? उन्हें सही करम में लिखना और उन्हें अपनी मर्जी से इस्तिमाल करने में कितना समय लगा? ओ, मैं आज भी सीख रही हूँ, काफी समय लगा कम से कम 3-4 साल, नियूंतब, वाक्य बनाना और उनका मन चाहे तरीके से उप्योग करने के लिए शायद 12-15 साल की शिक्षा लगी होगी? हाँ, तो आपने केवल कुछ शब्द सीखने के लिए इतना कुछ किया? वर्ड क्राफ्ट पर अपने अस्तित्व की मौलिक प्रकृती के बारे में कुछ जानने के लिए, जो आपको नए आयाम में ले जा सकता है आप उसे दो मिनिट में जानना चाहते हैं, इतनी नाइनसाफी क्यों? नहीं, मैं दो मिनिट में सिर्फ शुरू करना चाहती हूँ ठीक है, तो शुरू कैसे करें? बस इतना कीजिए, आज बिस्तर पर जाने से पहले, हर घंटे, खुद को याद दिलाइए, अभी आठ बजने वाले आठ बजे खुद को याद दिलाइए, वाह, मैं अब भी जीवित हूँ नहीं, हसिये मत, आज रात सोने वाले कई लोग कल सुबह नहीं उठेंगे धर्ती पर दस लाग से ज्यादा लोग कल सुबह नहीं उठेंगे कल सुबह, मान लीजे आप जाग गए हाँ, किसे पता है? आप हमेशा सोचते हैं, मैं नहीं मरूँगा, कोई और मरेगा भयंकर बात है कल सुबह अगर आप जाग जाएं, तो पहले जांच लें क्या मैं वास्तव में जाग गया? जिन्दा हूँ? मैं अब भी जिन्दा हूँ, वाह आपको कुछ भी करने की जुरुवत नहीं है, चिल्लाना मत कम से कम एक बड़ी मुस्कान, ठेक है? मैं अब भी जिन्दा हूँ, दस लाग से अधिक लोग आज सुबह नहीं उठे पर यहां मैं जिन्दा हूँ, शांदार है या नहीं? आपके जीवन में सबसे बड़ी बात क्या है? आप अभी जीवित हैं, तो आप कल सुबह जिन्दा रहें, तो बस एक मुस्कान, वाह फिर शायद आपके जीवन में दो, तीन, चार लोग हैं जो आपके लिए बहुत माहिने रखते हैं बस उनकी जांच करें, वो और वो और वो और वो जीवित हैं, सब ही जीवित हैं, बहुत अच्छा अगर आज रात दस लाख लोग मारे गए, जो हर रात होता है, तो कम से कम एक करोड लोगों ने किसी ऐसे व्यक्ति को खो दिया, जो उन्हें प्रिये हैं पर उन्हें से कोई भी ऐसा नहीं है, जो आपको बहुत प्रिये है, शांदार है या नहीं एक और बड़ी मुस्कुराहट, किसी को बताना मत, बस मुस्कुराएं, ठीक है, ग्रेट सुभे आठ बजे, वाह, आठ बज गए, अब भी जिन्दा हूँ हर एक घंटे, बस ऐसा करें, ठीक है, हर एक घंटे, बस खुद को याद दे लाएं, चेक करें क्रेपिया ऐसे समझें, अगर आप ईश्वर के बारे में सोचते हैं, तो आप ब्रह्म में पढ़ जाएंगे जब आप अपनी मृत्यू के बारे में सोचते हैं, सिर्फ तभी आप वाकई इस जीवन की प्रकृती जानना चाहेंगे जब आप जानते हैं कि आप अभी हैं और कल सुबह आप जा सकते हैं, तब आप जानना चाहेंगे, ये क्या है? ये है क्या? मैं अभी जिन्दा हूँ पर कल सुबह जा सकता हूँ इतने सारे लोग जो बिलकुल ठीक हैं अचानक चले जाते विश्वास नहीं होता कि वो कहां चले गए आपने इसके बारे में दस मिनिट सोचा और फिर आप बिजी हो गए आपको SMS भीजना था मेरे पिता मर चुके पर खुद को अपनी मृत्यु की याद दिलाएं इस सवाल को गहरा होने दे अगर आप इसे हर पल कर सकते हैं तो ये बहुत अच्छा है अगर आप नहीं कर सकते हैं तो कम से कम हर गंटे अपने आपको याद दिलाएं कि आप नश्वर हैं, आप अमर नहीं हैं, आप नश्वर हैं, अगर आप जानते हैं कि आप नश्वर हैं, तो अचानक आप कुछ दिनों में देखेंगे, आप के पास बेकार की बकवास करने का समय नहीं होगा, आप सिर्फ वही करेंगे जो आपके जीवन के लिए वाकई माइने रखता है आपके पास किसी के साथ कोई बक्वास करने का समय नहीं है आपके पास केवल वही चीजें करने का समय होगा जो आप करना चाहते हैं जो आप वाकई अपने जीवन में करना चाहते हैं और उसके अलावा कुछ नहीं और यही आपको करना चाहिए क्योंकि समय बहुत सीमित है मैं चाहता हूँ कि आप जाने कि ये एक छोटा जीवन है अगर आप एक खुश व्यक्ति हैं तो अगर आप एक दुखी व्यक्ति हैं तो निश्चित रूप से एक लंबा जीवन है तो अगर आप खुश हैं, और अगर आप सौ साल भी जीते हैं, तो ये बहुत छोटा है, अगर आप दुखी हैं, तो आप कितना लंबा जीवन जीएंगे आप जानते हैं, तो ये बहुत ही छोटा जीवन है, आपको उसके इलावा कुछ भी नहीं करना चाहिए, जो आपके ल लगता है कि आप अमर हैं, वरना लोग कह रहे हैं, नहीं नहीं, मैं 80 तक जीवित रहूँगा, शायद 100 तक, तो मैं 70 की उम्र में ये करूँगा, जब मैं 75 साल का हो जाऊँगा, जब मेरा सारा काम हो जाएगा, तो मैं अपने पडूसी को देखकर मुस्कुराऊँगा, जब स हम भी उम्र का आशिर्वाद देता हूँ, पर ये संभव है, है ना, हर देन ये 10 लाख लोगों के साथ हो रहा है, तो कल सुबए क्या आप या मैं नहीं जा सकते, मैं पूछ रहा हूँ, हाँ या ना, अगर आप अपनी मृत्यू के प्रती सचेत हैं, तो जागरुख होना स्वभाविक रूप से होगा, क्यूंकि जीवित रहने का महत्व खिल उठेगा, आपने सभी प्रकार के शब्दों का उप्योग किया, जो अमेरिकी तट से आए हैं, माइंडफुलनेस, जागरुखता, मानसिक सतर्कता, नहीं, आपको इन चीजों में फर्क करने की आवशकता है, मानसिक रूप से सतर्क रहने से, आप जीवन बहतर तरीके से चला पाएंगे, अगर मैं मानसिक रूप से सतर्क हूँ, तो मैं बहतर ड्राइव कर सकता हूँ, अपना काम बहतर कर सकता हूँ, जागरुकता ही जीवन है, सवाल केवल ये है कि कितना जागरुक, बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर वे 50 प्रतिशत जीवत हैं, तो ये काफी अच्छा है, हाँ, आप 50 प्रतिशत पर जी सकते हैं, पर आपको ये समझने की जरूरत है, अगर हम किसी को यातना देना चाहते है अगर आप किसी को यातना देना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप उन्हें मार देंगे, मान लीजे कि आपको नरक में रोजगार मिला, मान लीजे आपको लोगों को प्रतारित करने का काम दिया गया, तो आप क्या करेंगे, मार डालेंगे, हलो, नहीं, उन्हें आधा यातना कहा जाएगा, शायद आप कहीं और रोजगार पानी की तैयारी कर रहे हों, क्योंकि दो या तीन साल की उम्र से ही, लोग आपके माता पिता आपसे पूछते हैं, बड़े होकर क्या बनोगे बेटा, मैं एक इंसान के रूप में पैदा हुआ हूँ, मुझे एक इंसान बनने का प्रयास करना चाहिए, देखिए इस धर्ती पर हर जीवन, चाहे वो एक पक्षी हो, एक कीड़ा हो, कीट, पक्षी, जानवर, पेड, जो भी हो, वे सभी एक पूर्ण जीवन बनने के लिए प्रयास कर रहे हैं, एक कीड़ा, एक पूर्ण विक्सित कीड़ा बनने क कोशिश कर रहा है, एक पेड, एक पूरा पेड बनने की कोशिश कर रहा है, एक इनसान को भी एक पूर्ण मानव बनना होगा, नहीं नहीं, आप क्या बनेंगे का मतलब है, आपको कैसी नौकरी मिलेगी, तीन साल की उम्र से, ये पागलपन इस वज़े से आया है, क्योंकि इस अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं, तो आप जीवन चला सकते हैं, आपको किसी डिगरी की जुरुत नहीं है, अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं, तो आप जीवन चला सकते हैं, आज ये कोई मुद्दा नहीं है, एक समय ऐसा थ या ये सिर्फ एक औसत भगवास होगा, यही सवाल है, क्यूंकि जब आप इंसानी रूप में आते हैं, तो कुछ भी होता है, वो काफी नहीं होता, कुछ और होने की जरूरत होती है, हाँ या ना, शायद आप सोचें कि आप अलग-अलग काम कर रहे हैं, जो आदमी मंदर जा कुछ लोग PDS जाते हैं, जैसे कुछ लोग सोचते हैं कि मंदर में फ्री में मिल जाएगा, इसलिए वे वहाँ जाते हैं, कोई दुनिया को जीतने के लिए जाता है, कोई शॉपिंग के लिए जाता है, ऐसा क्या है जो आप पानी की कोशिश कर रहे हैं, ये बस जीवन का ए दिखने की शमता बढ़ाई जाए, अगर आपकी अनुभव करने की शमता नहीं बढ़ती, तो आपके आसपास सब कुछ हो सकता है, फिर भी आपका अनुभव वैसा ही रहेगा, आधुनिक जीवन बस यही है, किसी भी दूसरी पीड़ी के पास हमारे जितनी चीजे नहीं थ पर क्या इससे खुशी मिली है? नहीं, आप अपना भीतरी अनुभव बाहर से तैन नहीं कर सकते हैं, इसे भीतर से होना होगा, और आपका अनुभव जितना बड़ा है, आपका जीवन भी उतना ही बड़ा होगा, ना कि उतना जितना सामाजिक रूप से दूसरे लोग सोच यह सामाजिक रूप से फायदिमन हो सकता है, पर यह जीवन के संदर्भ में काम नहीं करेगा, इसलिए जब हम जागरुकता शब्द कहते हैं, तो हम जीवन के जरूरी हिस्से की बात करते हैं, क्योंकि आप जागरुक हैं, सिर्फ इसलिए आप जीवित भी हैं, क्या ऐसा न यह बस उतना ही प्रकाशित करेगा, लेकिन वे चाहते हैं कि बस कुछ रोशनी हो जाए, इसलिए उन्होंने वोल्टेज बढ़ा दी, इसलिए अगर आप वोल्टेज कम करेंगे, तो आप केवल इतना ही देखेंगे, अगर आप इसे बढ़ाएंगे, तो आप उतना देखे और आधिक जागरोखोंगे, तो कुछ और, ये सभी शब्द जुड़े हुए हैं, प्रग्न, गुरु शब्द, ये सभी चीजें जुड़ी हुई हैं, क्योंकि प्रग्न का अर्थ है, आप सचेत हैं, क्योंकि आप सचेत हैं, इसलिए आपकी चेतना की तीवरता के आधार पर आप अपने आसपास की हर चीज़ को एक हद तक जान पाते हैं। अब गुरू शब्द कार्थ है, गू कार्थ है, अंधेरा। ये एक चार अक्षर वाला शब्द है। रू कार्थ है, मिटाने वाला। तो एक गुरू आपको कुछ सिखाने वाला नहीं है। वो आपको फिलोसफी देने वाला नहीं है, आपको विचार धारा देने वाला नहीं है। बस इतना है कि वो थोड़ा और प्रकाश देगा। थोड़े और प्रकाश का मतलब है, इस हॉल में अंधेरा है। और आप केवल पहली दो पंक्तियां देख पा रहे हैं, और आप उन्हें नहीं देख पा रहे हैं, अगर मैंने एक टॉर्च से रोशनी की, तो आपने देखा, ओ इतने लोग हैं, ये एक पूरी दुनिया है, पर मैंने टॉर्च बंद कर दी, तो वहां कुछ है, अब मुझ गुरू की तरह नहीं है, वे गुरू की तरह बात नहीं करते, दिखते नहीं है, गुरू की तरह चलते भी नहीं है, वे गुरू नहीं है, मुझे बहुत खुशी है, मुझे सर्टिफिकेट मिल रहा है, अब हर चीज जैसी है, उसे वैसे ही देखने की बात करें, तो क्यूं इसे मैं खुद पर विश्वास करता हूँ बना लिया है। दोनों गलत हैं। वे अलग-अलग तरह का असर डालते हैं। देखिए विश्वास का मतलब क्या है। मूल रूप से विश्वास का अर्थ है कि आप जो नहीं जानते उसे लेकर मैं नहीं जानता कहने के लिए तयार नहीं है। जो आप नहीं जानते आप विश्वास कर लेते हैं। अगर आप विश्वास कर लेते हैं, तो इससे क्या होगा? इससे आप में आत्मविश्वास आ जाएगा. स्पश्टता के बिना आत्मविश्वास एक खत्रा है. अभी मान लीजे, मैं इन लोगों को नहीं देख सकता. मेरी नजर साफ नहीं है. पर मुझे बहुत विश्वास है. मैं इन लोगों की बीच से गुजरने वाला हूँ. आप जानते हैं कि मैं क्या करूँगा? मैं हर किसी पर कदम रखूँगा और जाऊँगा, क्यूंकि मेरे अंदर विश्वास है. ऐसे कई लोग हैं. अगर मेरी नजर स्पष्ट है, तो मैं बिना किसी को छुए यहां से निकल जाऊँगा. अगर मेरी दृष्टी स्पष्ट नहीं है, और मुझे कोई विश्वास नहीं है, तो मैं पूछूँगा, क्रिपया कोई मुझे रास्ता दिखा सकता है? पर अब, मेरे पास कोई स्पष्टता नहीं है, पर मुझे विश्वास है. यह एक विनाशकारी प्रक्रिया है. इसलिए ईश्वर पर विश्वास करना, खुद पर विश्वास करना, या किसी भी चीज़ पर विश्वास करना यह एक जूटी बात है. आप खुद से जूट बारे में जिसे आप जानते नहीं, समस्या क्या है, जो मुझे पता है पता है, जो मुझे नहीं पता नहीं पता, इसमें क्या परिशानी है, अगर इतनी इ Hutchin को सब्सक्रावक्राश ऐनदारी आपके जीवन में आजाती है, बस यह समझ लीजिये, मैं जो जानता हूँ, वो जानता हूँ, जो मैं नहीं जानता, नहीं जानता, मैं किसी चीज़ पर विश्वास नहीं करता, ना ही किसी चीज़ पर अविश्वास करता हूँ, मैं हर चीज़ को देखने के लिए तयार हूँ, आप एक समझदार इंसान बन जाएंगे, और हर एक गंटे में आप खुद को याद दिलाएं कि आप नश्वर हैं और एक मुस्कुराहट के साथ खुशी मनाएं कि आप अब भी जीवित हैं। आप देखेंगे कि आपके साथ चमतकार होगी। अरे रुको रुको आठ बज गए हैं। नए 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 हमारे पास और समय हैं। और समय है मैं ये नए नए मैं वो नहीं कह रहा हूँ। आठ बज गए हैं अब आप भी जीवित हैं। हम सभी जीवित हैं। और मिलकर जच्न मना रहे हैं।